SSC Stano 2023 से related negative marking का अभी CPO का भी clarification आया हुआ है तो अभी मैं देख रहा था कई उस्टन पूछ रहते सर क्या हमारे इसमें भी कुछ ऐसा clarification आने की उम्मीद है तो जैसा कि अभी SSC Stano में हो सकता है कि इन्होंने ध्यान ना दिया हो अगर CPO में आया है तो Stano में भी आने की पूरी-पूरी उम्मीद है क्योंकि यह 1-3 का कुई ऐसा कुछ बनता नहीं है कि भाई 1-3 अचानक से कर दिया तो हो सकता है कि नेजर में ना आ जाओ लेकिन जैसे ही नेजर में आएगा कई नेगे exam के पहले-पहले clarify करेंगे कि ऐसा नहीं है ठीक है तो परिशान मत हो जब टाइम आएगा तब कहीं की clarification हो सकता है कि आपका आजयो जैसी आएगा आपको बता चल जाएगा अभी सिर्फ यह मान के चलो कि भी यह 1-3 लो चाहिए 1-4 तो जादा तर questions अपके सही होने चाहिए अगर आप final selection पाना चाहिए बस accuracy maintain करो और कुछ नहीं